अगले दिन युहन्ना अपने दो चेलों के साथ वहीं खड़ा था जब उसने यीशु को जाते हुए देखा ये परमेश्वर का मेमना है उन दो चेलों ने उसे ये कहते सुना और यीशु के पीछे हो लिए यीशु ने मुड़कर उन्हें पीछे आते देखा तुम किसकी खोज में हो तुम कहा रहता है हे रभी हे रभी रभी अर्थात हे गुरू चल कर देख लो ये समय था लगभग दोपहर के चार बजे तो वे उसके साथ गए तब उन्होंने जाकर उसके रहने का स्थान देखा और उस दिन उसके साथ रहे उन में से एक शमौन पत्रस का भाई अंद्रियास था उसने तुरंट अपने भाई शमौन से मिलकर कहा हमें मसीम मिल गया इस शक का अर्थ है ख्रिस्थ वह शमौन को यीशू के पास ले गया यीशू ने उसे देखा तु युहन्न का पुत्र शमौन है तु कैफा कहलाएगा ये पत्रस समान है जिसका अर्थ है चटान दूसरे दिन यीशू ने गलील को जाना चाहा वो फिलिपुस से मिला और कहा मेरे पीछे हो ले फिलिपुस अंद्रियास और पत्रस के नगर बैचसेदा का निवासी था फिलिपुस नतनेल से मिला जिसका वर्णन मुसा ने विवस्था में और भुष्य द्वक्ताओं ने किया है वो हमको मिल गया वो यूसुफ का पुत्र यीशू नासरी है क्या कोई अच्छी वस तुभी नासरत से मिल सकती है चल कर देख ले यीशू ने नतनेल को अपनी ओर आते देख कर उसके विशय में कहा ये सच मुछ इजराइली है इसमें बिलकुल भी कपड नहीं तू मुझे कैसे जानता है इससे पहले की फिलिपुस ने तुझे बुलाया मैंने तुझे अंजीर के पेड़ के तले देखा पेड़ का विश्चों इसमें उसमें आप आपके एपको आपस्ट हैं आप इसने तुझे आपकी नहीं पर्मेश्वर् का पुत्र और आपके आपके अग्लाया चिंबुज करें आजा है मैंने तुझसे कहा कि तुझे अंजीर के पेड़ के तले देखा क्या तो इसलिए विश्वास करता है तो इससे भी बड़े-बड़े काम देखेगा मैं तुझसे सच-सच कहता हूँ कि तु स्वर्ग को खुला हुआ और परमिश्वर के स्वर्ग दूतों को मनुष्य के पुत्र के उपर उतरते और उपर जाते देखेगा